आटो मोबाइल जगत की जानी मानी और प्रतिष्टित कम्पनियों में शुमार टोयटा इंडिया की डिलर्शिप कैसल टोयटा की और से प्रतापुरा के एकलव्य स्कूल में टोयटा हाइलक्स की ओफ रोडिंग केंपेंड शुरू हो गई है इस दो दिवसीय केंपिन में ग्राको को कम्पनी की इस दमदार गाड़ियों की खूबियों से अवगत करवाया जा रहा है ये इवेंट कम्पनी के कपूर्थला रोड और परागपुर जीटी रोड पर स्थेत डीलर्शिप के संयोक्त प्रियासों से कराया गया जिसमें बड़ी संख्या में ग्राकों ने शर्कत की ये इवेंट कैसल टोयटा की डारेक्टर सीमा होंडा, मैनेचरिंग डारेक्टर संजे होंडा की देखरिक में आयोचित हुआ इस मौके पर उनके इलावा वाइस प्रेजिरेंट सेल्स सचिन शर्मा, राजेश सेठी, अमित कुमार सहित डीलर्शिप का अन्य स्टाफ तथा ग्राहक भी मुझूद रहे जालंदर से हलचल के लिए कैमरामेन सुदेश भगत की रिपोर्ट हिए पिछर्टर मुझूद आप एक जालंदर सेट्र॥ा टरूटर मुझूद देड़ाएव घ्याटर ना को बनार्टर मुद भी मुझूद ना है, तो एक समयुद पर इकाल लोकल अन्य सुद्दां इतना दा पिकप ट्रॉक टाइप निपल एक कोई लूप लूप एक नाम सचिन शर्मा है मैं वीपी सेल्स हूं कैसल डियोटा में हुआज हम लोग एक इविंट कर रहे हैं जिसरा कि आपने देखा ही होगा इसमें हाईलक्स है जो कि एक अपने सेग्मेंट की एक बहतरीन गाड़ी जिसमें वो हर तरीके के आप्शिकल्स करके हमने कस्मस को दिखाए हैं जिसमें कि एक हाई टरेन पे गाड़ी चलती है उसके बाद नीचे आती है उसकी स्टेबिल्टी उस गाड़ी की अपनी ब्रेकिंग उस गाड़ी के अपनी बेस तु बेस इस तरीक सबसे बहतर तरीके से अपनी उसने डिलिवरेंस और अपनी प्रफॉर्मेंस दिखाई है और इंडियन आर्मी में करीबन बारा सो गाड़ी है अभी परचेज हमारे पास ओडर रहा है टेयोटा के पास और कैसल टेयोटा अपने ही कस्मस को इस गाड़ी की बहतर से बहतर एक लवे स्कूल प्रताब पुरा में जहां पर की कस्मस आ रहे हैं और टेस्डाइव लेके और इस गाड़ी के हर तरीके के एक टरेन पर चलाने का एक एक्सपीरियंस ले रहे हैं अभी तक हम लोग 1500 कस्मस को टेस्डाइव दे चुके हैं यही अक्टिविटी कल के दिन और है जहां पर तकरीबन 4500 कस्मर के लिए हमारी टेस्डाइव स्केडियूल हुई है तो मेरे जितने भी दोस्त जितने भी मेरे अपने कस्मस या जितने भी मेरे लोग हैं जो लोग यह वीडियो देख रहे हैं देकें कम टू अपना प्रताब पुरा एकलवे स्कूल और यह ग कारी की बहतरा ही जो बहतरीन चीज़े हैं उनको महसूस कर सकते हैं इस पूरे इवेंट के लिए मैं सबसे पहले टेयोटा का शुकर गुजार हूं जिसने हमें यह मौका दिया कि हम अपने कस्मस को इस तरह का एक टाच और फील एक्स्पीरियंस दे सकें और साथ में अपने कस्मस को इस तरह के टेरेन पर इस तरह की एक चीज़ को टाच और फील और एक महसूस करने का एक बहतरीन मौका दिया